आइए सीखें वोटर लिस्ट में अपना नाम कैसे चेक करें दो सेकंड में। दोस्तों, वोटर लिस्ट में नाम खोजने के लिए आपको कुछ चीजें पहले नोट करके रखनी पड़ेंगी, लिख कर रखनी पड़ेंगी। पहला ये कि जो आपका नाम है उसकी स्पेलिंग क्या है, पिता या पति के नाम की स्पेलिंग क्या है और उम्र क्या है आपकी। अब यहाँ पर सवाल उठता है कि कौन सी उम्र की बात हो रही है। तो दोस्तों, हो सकता है कि आपका वोटर आईडी कार्ड आज से 10 साल पहले बना हो या 5 साल पहले बना हो, तो जो आज की उम्र है उस उम्र की बात हो रही है। और फिर आता है विधानसभा क्षेत्र जहाँ पर आप वोट डालते हैं। आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट, कृपया वीडियो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ। वोटर लिस्ट में अपना नाम खोजने के लिए सबसे पहले आपको भारत सरकार के निर्वाचन विभाग की वेबसाइट खोलनी है voters dot E C I dot G O V dot in, और यहाँ से आप देख सकते हैं। वेबसाइट खुलने पर पहला पेज आपको ऐसा दिखाई देगा। स्क्रीन पर आपको एक और ऑप्शन दिखाई देगा, search in electoral roll. Electoral roll में खोजें। आपको सर्च इन इलेक्टोरल रोल पर क्लिक करना है और ऐसा पेज दिखाई देगा आपको अपनी स्क्रीन पर, जिसमें आप वोटर का नाम तीन तरीके से खोज सकते हैं। पहला, वोटर की जानकारी या विवरण के आधार पर, दूसरा तरीका है उसके एपिक के आधार पर, और तीसरा तरीका है वोटर के मोबाइल के आधार पर। इस वीडियो में हम वोटर की जानकारी देकर, मतलब विवरण के आधार पर उसका नाम खोजेंगे और यही प्रक्रिया आपको अपनानी है। विवरण के आधार पर खोजने के लिए आपको पहले ये सेलेक्ट करना है, ये सभी जानकारी भरनी है और सर्च पे क्लिक करना है। मैं एक एक स्टेप इस वीडियो में आपको कंप्लीट करके बताऊँगा, आपको वही फॉलो करना है। वोटर जिस राज्य का है, सबसे पहले आपको राज्य चुनना होगा। राज्य चुनने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है और क्लिक करते ही आपको भारत के सभी राज्यों की सूची दिखाई देगी। बाकी राज्यों के लिए आपको इसे नीचे मूव करना है। राज्य चुनने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है और इस तरीके से आपका राज्य चुन लिया जाएगा, जैसा कि मैंने राजस्थान चुना है। आप जिस भाषा में काम करना चाहते हैं उसके लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको हिंदी इंग्लिश का ऑप्शन दिखाई देगा। इन दोनों में से आप चयन कर सकते हैं। बारी आती है वोटर के नाम की। हम जिस वोटर का नाम खोजना चाहते हैं उस वोटर का पहला नाम आपको यहाँ लिखना है, उसके बाद उसका सरनेम यहाँ लिखना है। नाम अंग्रेजी में और हिंदी में दोनों में खोजा जा सकता है। हिंदी में नाम टाइप करने के लिए या फिर लिखने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है और कुछ ऐसा कीबोर्ड दिखाई देगा। जैसे हम मोबाइल में मात्राओं और अक्षरों की मदद से हमारा नाम टाइप कर सकते हैं, उसी तरीके से आपको इस कीबोर्ड का उपयोग करना है और अपना नाम लिखना है। जैसा कि आपने फर्स्ट नेम लिखा है, प्रथम नाम लिखा है, इसी तरीके से आपको सरनेम की एंट्री करनी होगी। बारी आती है रिश्तेदार की या फिर रिलेटिव की। यहाँ पर आपको रिश्तेदार का नाम लिखना है, जैसे कि पिता या पति।
और यहाँ पर भी आप क्लिक कर कीबोर्ड का उपयोग कर सकते हैं और रिश्तेदार का नाम लिख सकते हैं। और आपको स्क्रीन पर कुछ ऐसा दिखाई देगा, वोटर का प्रथम नाम, वोटर का उपनाम, रिश्तेदार का नाम और रिश्तेदार का उपनाम। दोस्तों, यहाँ पर आपको बताना ज़रूरी है कि अगर आप वोटर लिस्ट में नाम खोजना चाहते हैं तो प्रथम नाम के आधार पर भी आप नाम खोज सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि उपनाम की भी एंट्री की जाए। अब हमें वोटर की जन्म तिथि से संबंधित जानकारी भरनी है। डेट ऑफ़ बर्थ के लिए आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। तारीख चुनने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है और कुछ ऐसा कैलेंडर दिखाई देगा। ऊपर के एरो और नीचे एरो की मदद से आप डेट ऊपर नीचे कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर आपको यहाँ पर सन में या महीने में बदलाव करना है तो आप यहाँ पर क्लिक कर बदलाव कर सकते हैं। आपको यहाँ पर क्लिक करना है और कुछ ऐसा दिखाई देगा। इन सभी में जो आप तिथि चयन करना चाहते हैं, आप चयन कर सकते हैं और आप द्वारा चयन की गई जन्मतिथि कुछ ऐसी दिखाई देगी। अगर आपको वोटर की जन्मतिथि नहीं पता तो आप वोटर लिस्ट में उसका नाम आयु के आधार पर भी खोज सकते हैं। एज के लिए या आयु के लिए आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है और आपको यहाँ पर नीला निशान दिखाई देगा। वोटर की एज कितनी है सेलेक्ट करने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है और आपको ये लिस्ट दिखाई देगी। इनमें से आप वोटर की उम्र चुन सकते हैं और आप द्वारा चुनी गई उम्र कुछ ऐसी दिखाई देगी। अब बारी आती है वोटर के लिंग चुनने की। इन तीनों में से आपको चुनना है। चुनने के लिए आपको इन तीनों में से जो भी आपका ऑप्शन है, आपको उस पर टिक करना है और टिक करते ही आपको इस तरह का नीला निशान दिखाई देगा, मतलब हम चुन चुके हैं। अब बारी आती है वोटर किस जिले का है। आपको यहाँ पर क्लिक कर जिला सेलेक्ट करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने लिस्ट दिखाई देगी सभी जिलों की। इनमें से आपको जिला सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के लिए आप जिस जिले के हैं वहां पर आपको क्लिक करना है और आप द्वारा चयन किया गया जिला यहाँ पर दिखाई देगा, जैसा कि मैंने जयपुर चुना है। अब बारी आती है वोटर के विधानसभा क्षेत्र की। वोटर का विधानसभा क्षेत्र चुनने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर विधानसभा क्षेत्र सूची दिखाई देगी। वोटर जिस विधानसभा क्षेत्र का है आपको उस एरिया पर टिक करना है और आपको दिखाई देगा आप द्वारा चयन किया गया विधानसभा क्षेत्र। इस पेज या स्क्रीन पर दी गई समस्त जानकारी भरने के बाद अब बारी आती है आपके स्क्रीन पर दिख रहे कैप्चा कोड की। इस कैप्चा कोड की आपको एंट्री यहाँ पर करनी है और उसके बाद सर्च पे क्लिक करना है और इस तरीके से आपको रिजल्ट दिखाई देगा।
हो सकता है आपने जो नाम डाला है या आपने जो जानकारी डाली है उसके आधार पर आपके एरिया में एक से ज़्यादा वोटर हो, इस तरीके से आपको उनकी सूची दिखाई देगी। वोटर के नाम पर, उसकी उम्र के आधार पर और उसके रिश्तेदार के आधार पर आप अपना वोटर इनमें से चयन कर सकते हैं, जैसा कि ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है और इसी नाम के अगर और भी वोटर होंगे वो भी आपको दिखाई देंगे। इस लिस्ट में से आश्वस्त होने के बाद उसके बारे में जानने के लिए आपको व्यू डिटेल्स का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। आपको व्यू डिटेल्स पर क्लिक करना है और जिस मतदाता के व्यू डिटेल्स के आगे आपने क्लिक किया है उसकी जानकारी ये रही आपके सामने, मतलब मतदाता का विवरण, वोटर की जानकारी। यहाँ पर रहेगा उसका प्रथम नाम, यहाँ पर रहेगा उसका सरनेम अगर होगा तो। ऐसे ही यहाँ पर आपको दिखाई देगा रिश्तेदार का नाम और रिश्तेदार का उपनाम। यहाँ पर आप देख सकते हैं वोटर की एज, उसका जेंडर, उसका एपिक नंबर क्या है, मतलब वोटर आईडी कार्ड नंबर क्या है, ऐसे ही वो किस राज्य का है। बाकी जानकारी के लिए आपको नीचे मूव करना है और ये रही वोटर की बाकी जानकारी। आप इस जानकारी का प्रिंट आउट भी ले सकते हैं। प्रिंट आउट के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है और ऐसा दिखाई देगा पेज और ये रही वोटर की पूरी जानकारी। उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। विवरण के अलावा वोटर लिस्ट का एपिक के आधार पर और वोटर के मोबाइल के आधार पर कैसे नाम खोजें, यह भी आप पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं इस चैनल पर। जानकारी प्राप्त करने के लिए दोस्तों लिंक दिए गए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप क्लिक कर पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। वीडियो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। सुरक्षित रहें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।